हेलो एवरीवन, इस वीडियो में देखने वाले हैं हम integration का ये question L N one plus x d x. अब देखो इसका integration कैसे करना है। यहाँ पर एल एन का तो हमें आ, कोई फॉर्मूला नहीं पता है integration निकालने का, तो हम पहले क्या करते हैं, ये वन प्लस एक्स है आ, इसको सिंपल बना लेते हैं। हम पहले इसको सब्स्टिट्यूशन लगा के केवल एक वेरिएबल में चेंज कर लेते हैं, यानी वन प्लस एक्स की, की जगह एक सिंपल वेरिएबल ले आएंगे यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, वन प्लस एक्स को y assume करेंगे। उसके बाद क्या करते थे, डेरिवेटिव फाइंड करते थे, वन का जीरो, एक्स का आता है वन, तो ये वन ही रह जाएगा, यानी डी एक्स आ जाएगा। और डी वाई का फिर निकालेंगे y का, y का वन होता है तो डी वाई। ठीक है, इन दोनों को बस यहाँ पर पुट कर दो तो हमें ये मिल जाएगा L N L N one plus x की जगह हमने y लिया और डी एक्स की जगह आया डी वाई। अब जो हम इस क्वेश्चन को करेंगे वो करेंगे हम integration by parts. देखो integration by parts का फॉर्मूला पहले मैं लेफ्ट में लिखूंगा। integration by parts का फॉर्मूला होता है integration, अब वो कहोगे कि उसके लिए तो दो फंक्शन चाहिए मल्टीप्लाई में, दो ही देखेंगे। देखो integration by parts इसका फॉर्मूला होता है u d v is equals to u v minus v d u. ठीक, यहाँ पे चाहिए हमें एक तो u एक डी वी चाहिए। हम क्या कैसे करेंगे, देखो इसको हम क्या करेंगे, जो भी पहला फंक्शन है इसको u मानेंगे और जो बचा हुआ है उसको डी वी मानेंगे। तो u की जगह तो हम लेंगे कितना, एल एन वाई, और डी वी की जगह लेंगे डी वाई। हमें फॉर्मूले में डी यू चाहिए और वी भी चाहिए, तो निकाल लेते हैं दोनों को अलग अलग करके। तो डी यू कैसे निकालेंगे, इसका डेरिवेटिव निकाल लो। एल एन वाई का होता है कितना, वन ओवर वाई, साथ में लिखेंगे डी वाई भी। हमें यहाँ करना पड़ेगा integration, अगर v निकालना तो दोनों तरफ integration कर दो। तो यहाँ से अगर हम integration करेंगे यहाँ से आ जाएगा v is equals to y. ठीक है, अब हमारे पास सारी वैल्यूज आ चुकी हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पर पुट कर देंगे इसकी राइट साइड में, पहले u फिर v। तो u की जगह आया कितना, u की जगह एल एन वाई, v की जगह कितना है y minus integration v की जगह y और डी यू की जगह है one one over y d y d y, ठीक। इसको सिंप्लीफाई कर लो और integration कर लो। ये जो वाई है इसको मैं पहले लिख लेता हूँ, ठीक है, जो भी टर्म है, ये लॉग फंक्शन साइन फंक्शन होते हैं ना, इनसे पहले लिखा करो जो भी अगर टर्म आ रहे हैं। माइनस वाई से वाई कैंसिल, ये वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, यहाँ तो वन ही बचेगा केवल, वन डी वाई। वन का integration सबको मालूम है, वन का होता है वाई प्लस सी। यहाँ से क्या करो, वाई कॉमन ले लो, वाई कॉमन ले लेते हैं, या तो ऐसे ही छोड़ दो, ये ये वाई कॉमन ले लो, ठीक है, अगर अच्छा लगे तो वाई, अगर ऐसे ही लग रहा है तो चलो ऐसे ही, बस वाई की वैल्यू अब यहाँ पे पुट कर देने बस वैल्यू, वाई की जगह था one over one plus x, तो बस इसको पुट कर दो, फैक्टर करके एक स्टेप क्यों बढ़ाना, बस इतना ही छोड़ देंगे। L N one plus x one plus x plus c, यही इसका आंसर है, ठीक है। काफ़ी आसान था, देखो कुछ ऐसा करना नहीं था इसमें, बस एक बार integration by parts लगाना था और कुछ नहीं करना था। I hope आप लोगों को ये सब समझ आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें, ताकि जो भी वीडियो मैं सबसे अपलोड करूं वो आप सबसे पहले आपको मिल उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो में इतना ही, ओके thank you, मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।